सो now Trident limited, अब देखिए यहाँ पर आज एक अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिली और काफी दिनों से स्टॉक ने जो एक अच्छा खासा उछाल दिखाया, उसके बाद बिल्कुल 50% वहां से देखेंगे करेक्शन होते हुए दिखा है, अगर जो तेजी आप कैलकुलेट करेंगे तो। लेकिन आज जो है वो एक न्यूज के चलते एक गिरावट आई, लेकिन अच्छी बात यह है कि Trident लिमिटेड अपने सपोर्ट्स पर ध्यान दे रहा है। एक्चुअल में आपके जो गेन्स है वो यहाँ से कहीं ना कहीं बचना स्टार्ट होंगे और एक अपमूव जो है वो यहाँ से कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। तो अभी बड़ी अजीब सी खबर है और अजीब क्या, मार्केट के अंदर अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे कंपनियों के साथ ये सब हो रहा है और IT raid जो है वो Trident ग्रुप की लोकेशंस पर आ पहुंची है। तो अभी यहाँ पर जो है बड़ी खबर है एक तरीके से अगर आप देख सकते हैं, लेकिन स्टॉक जो है वो कुछ ऐसा रिएक्ट नहीं करते हुए दिखा है। ऐसे में आपने कई सारे स्टॉक्स देखे होंगे जिस पर ऐसी खबर आई होगी, अचानक से 5 से 10% तक यहाँ पर टूटते हुए नजर आई, लेकिन Trident के अंदर ऐसा कुछ भी होता हुआ नहीं दिखा। दैट्स वाई ऑलरेडी पिछली बार जब हमारी बात हुई थी, पिछली बार तो मैंने आपको कुछ लेवल सजेस्ट किए थे, मैंने कहा था कि आपको 36 के आसपास जितना भी मिले उधर की तरफ आप देखिए, आप 40 पर नहीं आप 36 की तरफ देखिएगा, क्योंकि 40 पर वो टिक नहीं रहा है Trident का स्टॉक, जितना पास मिले वही कहीं ना कहीं यहाँ पर होते हुए दिख रहा है। और वो उस पर हम बात भी कर रहे हैं, लेकिन Q2 का आगाज है और Q2 में क्या होने वाला है। इवन कई सारे लोगों का ये मानना है कि Trident जो है वो अपने प्रीवियस जो हाइज है ना, पिछले साल की जो ऑल टाइम हाइज 70 रुपए, वहां तक अब जाने की कोशिश करता है। कितना सही है और क्या यहाँ पर जो है ये बात सोच कर बोली जा रही है कि 70 रुपए कितना यहाँ पर जो है इस बात में वेटेज है, ये जरा समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन पिछले साल का अगर आप देखेंगे तो पिछले साल के जो बिल्कुल गेन्स थे वो बिल्कुल जा चुके हैं। अगर आप देखेंगे ऑलमोस्ट, मतलब आप देखें क्लोजिंग पिछले साल हायर लेवल से यहाँ पर जो है ना गेन्स खत्म करके ही हुई थी, लेकिन इस साल जो है वो गेन्स जो है वो बचाए हुए हैं। लेकिन ये जो कैंडल आपसे ये कह रही है, यहाँ पर जो मार्केट है वो Trident लिमिटेड के अंदर ये तय नहीं कर पा रहा है कि हम हायर साइड जाएंगे या फिर लोअर साइड। बिल्कुल बीचों बीच सफर यहाँ पर जो है Trident लिमिटेड के अंदर चल रहा है। और अभी यहाँ पर जो है उस 70 रुपए वाली बात जो ऑल टाइम हाई की है उसको जरा समझेंगे। अब देखिए बात आती है कि सत्तर रुपए, सत्तर रुपए देखिए कोई हवा नहीं है या फिर कोई चंद्रमा पर जाने वाली बात नहीं है कि यहाँ पर जो है बड़ा बहुत ज़्यादा यहाँ पर टाइम लग जाएगा या फिर ये है वो है। सेवेंटी रुपीज़ जा सकता है, ये कोई ड्रीम वाला प्राइस नहीं है जाने का, ये जा सकता है, जा चुका था ऑलरेडी, वहां से वहां से डाउन साइड पकड़ा है। उसका भी एक रीजन है, फंडामेंटल उसका रीजन है। जिस तरीके से मार्जिनल प्रॉब्लम आई थी इसके अंदर, ऑलरेडी मैं आपसे कई क्वार्टर से डिस्कस कर रहा हूं लगातार। अब बहुत ज़्यादा बात तो नहीं कर पाते हैं Trident के ऊपर, लेकिन जब भी बात करते हैं मैं हमेशा आपके सामने एक बात रखता हूं कि फंडामेंटल प्रॉब्लम से गुजर रहा है Trident लिमिटेड, ना कि कोई ऐसा कि बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन जो है ना वो बहुत स्ट्रेच हो गई थी या बहुत महंगी हो गई थी, बहुत बहुत महंगी हो गई थी भैया वहाँ से ना स्टॉक को करेक्शन दिखानी था, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देखेंगे तो 1980 करोड़ की हाईएस्ट नेट सेल 2001 21 दिसंबर में इसने नोट करी थी, इसने क्लॉक करी थी 1980 रुपए करोड़ की यहाँ पे जो है नेट सेल इसने क्लॉक करी थी। वहां से आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि 2022 सितंबर और आपका 2023 सितंबर का रिजल्ट अब आने वाला है। ध्यान रखिएगा, पिछले साल 2022 सितंबर का ना सबसे लोएस्ट नेट सेल रिकॉर्ड करी थी, उसके बाद 1438 करोड़ की मार्जिन, आप ये समझिएगा 10% की मार्जिन रह गई थी, इतना बड़ा फॉल आया था मार्जिन में। तो स्टॉक के प्राइसेस क्या वहीं पर बने रहेंगे जो उसने हाई लगाया था, या फिर एक्चुअल में अगर आप देखें तो थोड़ी सी वैल्यूएशन स्ट्रेच थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि अपने पीयर कंपैरिजन बहुत ज़्यादा भाई स्ट्रेच हो गई हो वैल्यूएशन, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था। सिंपल सी बात है, वहाँ से एक फंडामेंटल एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम देखने को मिली थी और मार्जिनल प्रॉब्लम बहुत बड़ी थी, 10% का एक भारी ड्रॉप हमें देखने को मिला था, वहाँ पर आ गया था बताओ, तो ये हुआ था। उसके बाद एक रिकवरी मिली, तब से ज़्यादा से ज़्यादा हम फाइनेंशियल पर ध्यान देते हैं। हाँ, मेरा तो यही कहना है कि जैसे रिजल्ट आया आप क्वार्टर दर क्वार्टर यहाँ पर जो है ना देखिए, क्योंकि बिजनेस बिगड़ा था तो क्वार्टर दर क्वार्टर ही बिजनेस समझ में आता है, ठीक है। तो उसके बाद एक अच्छा खासा रिकवरी हमें देखने को मिली, स्टॉक भी चमका, लेकिन उसके बाद दो क्वार्टर आप देखिए फिर से डाउन साइड, चौदह सौ चौरानवे करोड़ की यहाँ पर जो है नेट सेल आपका क्यू वन अभी लेटेस्ट वाला यहाँ पर जो अगर आप देखेंगे दो हज़ार तेईस जून का, तो वो आपको देखने को मिलेगा कि वापस एक डाउन साइड हमें देखने को मिली है, दो क्वार्टर लगातार डाउन साइड वाले फिर से देखने को मिले। अब ऐसे में कोई अगर ये कहेगा कि सत्तर रुपये चला जाएगा या सौ रुपये चला जाएगा, जाने को कुछ नहीं है। एक बार दिक्कत है उसे बाहर निकलता हुआ नजर आए Trident, Trident ऑलरेडी अपने टेक्सटाइल में लीडरशिप हासिल करेगा, सिंपल है। रेवेन्यू आप देख लीजिए, आप प्रॉफिटेबिलिटी आप देख लीजिए, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। और वैसे भी फोर्थ लार्जेस्ट कंपनी है मार्केट कैप के बिहाफ पर। तो अभी अगर आप देखें Trident लिमिटेड के अंदर तो बिल्कुल सटीक जो यहाँ पर बात हुई थी वही यहाँ पर होते हुए दिखी है। ऑलमोस्ट अगर आप पी रेशियो देखेंगे तो एक कंफर्टेबल जोन में 45.66 का पी रेशियो है आपका, यहाँ पर जो है इंडस्ट्री पी 62.20 है। दैट्स वाई कहीं ना कहीं कंफर्टेबल जोन में होने की वजह से आपका कोई एक भारी गिरावट का सामना इस न्यूज़ के चलते नहीं करना पड़ा। बहुत सारे रीजंस होते हैं कंपनी के स्टॉक के अंदर जो कि यहाँ पर एक डिफाइन करते हैं, मतलब सबको भरोसा है Trident पर। Trident कोई आज का नहीं है खिलाड़ी, ये बहुत ही पुराना खिलाड़ी और एक तरीके से देखें तो शेयर होल्डर्स के हित में सारे डिसीजन कहीं ना कहीं इस कंपनी के अंदर लिए जाते हैं। कॉर्पोरेट गवर्नेंस की जो बात है ना, वो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक नंबर देखने को मिलती है। कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट जो है वो स्टॉक को मिलता ही है। कंपनी के जो ट्रस्ट की बात आ जाती है तो वो यहाँ पर कहीं ना कहीं मिलता है। खैर वो एक अलग बात है, हमारे स्टॉक जो है बसता हुआ दिखा है इस वक्त, अच्छी बात है। अब यहाँ से क्या होना है तो ज़रा देखते हैं। तो अभी यहाँ पर जो है आपका बुक वैल्यू 8.41 है, जो कि लगातार जो है एक, एक पॉज में है। अगर आप देखेंगे तो एक पॉज में है, क्योंकि काफ़ी उथल पुथल मचा है और उस उथल पुथल के चलते Trident के अंदर जो ग्रोथ स्टोरी है वो सो थोड़ी सी मतलब एक लॉन्ग टर्म तो हम समझ सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में जो है ना वो थोड़ी सी डगमगा गई है। लेकिन मुश्किल कुछ भी नहीं होता है, अचीव करना है सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर और क्वार्टर दर क्वार्टर हम नंबर देखें, क्वार्टर दर क्वार्टर नंबर अगर बेहतरीन होते गए, जिन दिक्कतों से बाहर निकलते तो दिक्कतों से एक बार बाहर निकले तो क्यों अचीव नहीं कर पाएंगे, बस ये आप सोचिए। तो अभी यहाँ पर मार्केट कैप अगर आप देखेंगे, मार्केट कैप से लिहाज से फोर्थ लार्जेस्ट कंपनी है टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर। मतलब अगर आपके पोर्टफोलियो में रखा हुआ है, दिक्कतों का भले ही सामना करना पड़ रहा है, लेकिन फिर भी ये वो स्टॉक है जो कि लॉन्ग टर्म जर्नी में आपका एक अच्छा खासा जनरेट करके देगा प्रॉफिट भी, डिविडेंड तो ये फिर देते ही हैं थोड़ा बहुत जितना भी हो, लेकिन ये डिविडेंड भी पे करते हैं, तो ये एक इनकम आपकी बनती चली गई लॉन्ग टर्म में आपका साथ निभाने वाला, मतलब आप कह सकते हैं कि है Trident. और अगर आप पी रेशो से जज करेंगे तो आपके सामने फोर्थ सारी की सारी कंपनियां आपके सामने चौथे नंबर पे आती है। आप, आप देखें तो आपका पी रेशियो कोई बहुत हाई पर नहीं है, 46.83 का पी रेशियो आपका क्लॉक कर रहा है। पेज इंडस्ट्रीज 83.06 पर है, वेदांत फैशन 73.75 पर, केपीआर मिल्स 33.36 पर है और फोर्थ पर आपका Trident 46.83, यानी तीसरे नंबर पर पी रेशियो में चल रहा है, लेकिन पी रेशियो अपने इंडस्ट्री पी से एबव नहीं है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलती है। और अगर आप प्राइस वैल्यू से भी अगर आप देखें, प्राइस टू बुक वैल्यू से भी, तो भी यहाँ पर जो है ना आपके कंपैरिजन Trident फिर भी यहाँ पर जो है ना अभी भी एक कंफर्टेबल जोन में जो है वो वर्क कर रहा है। 4.43 अपने बुक वैल्यू से ऊपर काम कर रहा है। बाकी सब आपके सामने कोई 28 पर वर्क कर रहा है, कोई 20 पर वर्क कर रहा है, कोई 6.5 पर वर्क कर रहा है अपने बुक वैल्यू से ऊपर उनका प्राइस। तो ये है Trident लिमिटेड, अभी भी कंफर्टेबल जोन में वैल्यूएशंस। ऐसा मत कहिएगा कि आप कंफर्टेबल जोन में नहीं। यहाँ पर ना इसकी एक, एक प्राइस अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पर ये स्टॉक ना चालीस रुपए से ऊपर ही होना चाहिए था। ऊपर का मतलब ऐसा नहीं है कि 50 पर, 40-45 के बीच के आसपास वहाँ पर होनी चाहिए। Q2 अगर काम कर गया ना, डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपके स्टॉक में एक भारी उछाल आ सकता है। तो यहाँ पर तैयारी करिए Q2 की, और आप कंफर्टेबल जोन में, ये अच्छी बात है। Q2 कहीं ना कहीं यहाँ पर अच्छा आ गया, दिक्कतें दूर हुई थोड़ी सी, तो फिर यहाँ पर काम बनता हुआ नजर आएगा। एंड लास्ट आप चार्ट पर देखिए, चार्ट पर पिछली बार मैंने जब आपसे बात करी थी, काफ़ी दिन हो गया उसमें, आ, मेरा कहना था कि छत्तीस रुपए के आसपास जितना भी आपको मिले ना, आप उधर की तरफ देखिए बाई करने का। अभी क्या है स्टॉक वो फोर्टी थर्टी नाइन पॉइंट फिफ्टी के आसपास वो रुक ही नहीं रहा है। जैसे ही वहां पर आते हैं थर्टी नाइन पॉइंट फिफ्टी, वहां से एक डाउन साइड आती है, बार बार एक बिकवाली आ रही है। सो दैट कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि एक गिरावट आएगी और वो गिरावट इसके अंदर आई। ऑलमोस्ट उन्हीं लेवल, इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास हमें देखने को मिल रहा है कि छत्तीस रुपये आ चुका है। तो यहाँ पर जो उस वक्त खरीदने की सोच रहे थे और नहीं खरीद पाए, वो मिल रहा था आपको काफ़ी हायर साइड, अब ये आपको छत्तीस रुपये मिल रहा है। हालांकि अभी जो न्यूज़ है ना वो आईटी वाली, वो कैसा इंपैक्ट आगे भी डालेगी ये पता नहीं, लेकिन फिलहाल जो है आज के दिन तो रिएक्शन हमें समझ में आ गया स्टॉक का कि रिएक्ट नहीं कर रहा है उस न्यूज़ से, कहीं ना कहीं आगे भी नहीं करेगा। तो यहाँ पर छत्तीस रुपये पर आपको मिल रहा है, इंपॉर्टेंट लेवल से आपके, और ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से थर्टी फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा इस स्टॉक के अंदर, thirty five point fifty, thirty five ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इस स्टॉक के अंदर। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो आप एक बेहतरीन सपोर्टिंग लेवल्स के आसपास है, तो यहाँ से कहीं ना कहीं स्टॉक जो है वो बाउंस कर सकता है। तो अपने हिसाब से यहाँ पर जो है स्ट्रेटजी बनाए। अगर कोई बाय करता भी है आज के दिन, कोई करके गया है या फिर आ, आगे करने की सोच रहा है, तो मैं ये कहूँगा कि आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखिए इधर, छोटा सा स्टॉप लॉस इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे, और यहाँ पर जो है आप देखिए कि trident के अंदर क्या एक बाउंस आ रहा है। अगर बाउंस आ गया तो वो सक्सेसफुली कहीं ना कहीं आपका जो है वो वापस एक अच्छा खासा एक जनरेट करके देगा आपको पैसा। तो वो इस हिसाब से स्ट्रेटजी करिए, लेकिन स्टॉप लॉस हमेशा रहना चाहिए, हर एक के पास रहना चाहिए, ध्यान रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट लेवल से कहीं ना कहीं बाउंस बैक मिल सकता है यहाँ से, देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है, लेकिन मिल सकता है, पॉसिबल ज़्यादा बन रहा है, पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो आप भी यहाँ पर स्टडी करिए, इसके ऊपर चार्ट के ऊपर आपके सामने है, और आप भी स्टडी करेंगे तो एक कंफर्मेशन जनरेट होगा और वो कंफर्म जो है वो कॉन्फिडेंस लेकर आता है। और अगर आप चाहें तो आप अपने एडवाइजर से भी बात करते हैं, आप अपने ब्रोकर से भी बात करके trident के बारे में पूछ सकते हैं। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अपने वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।